नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi organic dairy farm में आपका स्वागत है। आज मैं आपको स्वच्छ दूध उत्पादन कैसे करें इसके बारे में जानकारी देना चाहता हूं। बहुत सारे जो छोटे मोटे डेयरी फार्मर होते हैं जो शुद्ध दूध का उत्पादन नहीं कर पाते हैं, उसकी जो बड़ी वजह है, जैसा कि हम जानते हैं कि दूध एक सर्वोत्तम पेय एवं खाद्य पदार्थ है। इसमें भोजन के सभी विटामिन आदि उचित मात्रा में पाए जाते हैं जो मानव स्वास्थ्य के लिए अत्यंत आवश्यक होते हैं। इसलिए दूध को एक संपूर्ण आहार कहा जाता है। दूध में पाए जाने वाले उपयुक्त आवश्यक तत्व मनुष्यों की ही भांति दूध में पाए जाने वाले सूक्ष्म आँख से न दिखाई देने वाले जीवाणुओं के वृद्धि के लिए भी उपयुक्त हैं, जिससे दूध में जीवाणुओं की वृद्धि होते ही दूध शीघ्र खराब होने लगता है। इसे अधिक समय तक साधारण दशा में सुरक्षित नहीं रखा जा सकता है। दूसरे कुछ हानिकारक जीवाणु दूध के माध्यम से दूध पीने वाले के विभिन्न प्रकार की बीमारी पैदा कर देते हैं। अंततः दूध को अधिक समय तक सुरक्षित रखने, गंदे व असुरक्षित दूध पीने से होने वाले बीमारियों से उपभोक्ताओं को बचाने तथा अधिक आर्थिक लाभ कमाने के उद्देश्य से दूध का अत्यंत साफ तरीके से सुरक्षित निकालना या दोहन करना या सुरक्षित ग्राहक तक पहुंचाना अति आवश्यक है। स्वच्छ दूध क्या होता है? वह दूध जो साफ है, बीमारी रहित जानवरों से साफ वातावरण में, साफ एवं जीवाणु रहित बर्तन में, साफ एवं बीमारी रहित ग्वाले द्वारा निकाला गया हो तथा जिसमें दिखाई देने वाली गंदगियां जैसे गोबर के कण, घास फूस के तिनके, बाल, भैंस या गाय का मच्छर, मक्खियां बिल्कुल न हो तथा दिखाई देने वाली गंदगियां जैसे सूक्ष्म आकार वाले जीवाणु कम से कम संख्या में हो। दूध में दो प्रकार के गंदगियां पाई जाती है। आँखों से दिखाई देने वाली गंदगियां जैसे गोबर के कण, घास फूस के तिनके, बाल, धूल के कण, मच्छर, मक्खियाँ आदि। इन्हें साफ कपड़े या छन्ने से छान कर अलग किया जा सकता है। आँख से न दिखाई देने वाला गंदगियाँ, इसके अंतर्गत सूक्ष्म आकार वाले जीवाणु आते हैं जो केवल सूक्ष्मदर्शी यंत्र द्वारा ही देखे जा सकते हैं। इन्हें नष्ट करने के लिए दूध को गर्म करना पड़ता है। दूध लंबे समय तक खराब न हो तो दूध को ठंडा करके रखना चाहिए। गंदगी का स्रोत, उपयुक्त गंदगियों के स्रोत के मुख्य दूध में प्रवेश करने के मुख्यतः दो स्रोत हैं, जानवरों के अयन से या थन से, थनों के अंदर पाए जाने वाले विषाणु बाहरी वातावरण से, जानवर के बाहरी शरीर से, जानवर के बंधने के स्थान से, दूध के बर्तन से, दूध दूहने वाले ग्वाले से, अन्य साधनों से, मच्छर, मक्खियाँ, गोबर व धूल के कणों एवं बालों से दूध को दूषित या गंदगियाँ फैलाता है। हमारे देश में इस समय कुल दूध का उत्पादन 3.3 करोड़ मिलियन टन है से अधिक है, जो अधिकतर गांवों में या शहरों के निजी डेयरियों में ही उत्पादन किया जाता है, जहां सफाई पर ध्यान न देने के कारण दूध में जीवाणुओं की संख्या बहुत अधिक होती है तथा दिखाई देने वाली गंदगियां जो नहीं होना चाहिए वह भी मौजूद रहती हैं। इसके मुख्य कारण है गायों के बच्चों को थन से दूध का पिलाना, गंदे बर्तन से दूध निकालना एवं रखना, गांव एवं शहरों में गंदे स्थान पर दूध निकालना, पशुओं को दूहने से पहले ठीक से सफाई न करना, पशुओं को दूहने से पहले हाथ एवं कपड़े साफ न रखना, दूध दूहने वाला का बीमार होना, दूध बेचने ले जाते समय पत्तियों, भूसे व कागज का इस्तेमाल करना, देश के जलवायु का गर्म होना, गंदे पदार्थों से दूध का अपमिश्रण करना। साफ दूध उत्पादन स्वास्थ्य एवं आर्थिक लाभ के लिए आवश्यक है। अतः ऐसे दूध उत्पादन करते समय निम्न बातों का ध्यान अत्यंत आवश्यक है। दूध देने वाले पशु से संबंधित सावधानियां। दूध देने वाला पशु पूर्ण स्वस्थ होना चाहिए। टीबी, थनैला इत्यादि बीमारी नहीं होना चाहिए। पशु की जांच समय समय पर पशु चिकित्सक से कराते रहना चाहिए। दूध दूहने से पहले पशु के शरीर को अच्छी तरह सफाई कर लेना चाहिए। दुहाई से पहले पशु के शरीर पर खरैर खरारा करके चिपका हुआ गोबर धूल कीचड़ साफ कर लेना चाहिए। खास तौर से पशु के शरीर के पीछे हिस्से, पेट, अयन, थन, पूंछ, पेट के नीचे की विशेष सफाई करनी चाहिए। दुहाई से पहले अयन थन की सफाई करनी चाहिए। एवं थनों को किसी जीवाणुनाशक के घोल की भींगे हुए कपड़े से पोंछ लिया जाए तो ज़्यादा अच्छा होगा। यदि किसी थन से कोई बीमारी हो तो उससे दूध नहीं निकालना चाहिए। दुहाई से पहले प्रत्येक थन की 2-4 दूध की धारें जमीन पर गिरा देना चाहिए। दूध देने वाले पशु के बांधने के स्थान से संबंधित सावधानियां। पशु बांधने व खड़ा होने के पर्याप्त स्थान होना चाहिए। फर्श यदि संभव हो तो पक्का होना चाहिए, यदि पक्का नहीं तो कच्चा फर्श समतल हो, उसमें गड्ढे इत्यादि न हो। मूल व पानी निकालने मूल मूत्र व पानी निकलने की व्यवस्था होनी चाहिए। दूध दुहने से पहले पशु के चारों ओर सफाई का ध्यान देना चाहिए। गोबर मूत्र हटा देना चाहिए। यदि बिछावन बिछाया गया है तो दुहाई से पहले उसे हटा देना चाहिए। दूध निकालने वाली जगह की दीवार, छत आदि साफ होना चाहिए। उसकी चूने से पुताई करवा लेना चाहिए तथा फर्श की फिनाइल से धुलाई 2 घंटे पहले कर लेना चाहिए। दूध दुहने वाली व्यक्ति से संबंधित सावधानियां। दूध दुहने वाला व्यक्ति स्वच्छ होना चाहिए, उसे किसी प्रकार की कोई बीमारी ना हो, उसके हाथ के नाखून कटे होने चाहिए तथा दुहाई से पहले हाथों को अच्छी तरह से साबुन से धो लिया गया हो। ग्वाले या दूध निकालने वाले व्यक्ति के कपड़े साफ होने चाहिए तथा सिर ढके होने चाहिए। दूध निकालते समय सिर खुजलाना व बात करना, तंबाकू खाकर थूकना, छींकना, खांसना आदि गंदी आदतें व्यक्ति में नहीं होना चाहिए। अन्य सावधानियां। पशुओं को चारा दाना दुहाई के समय नहीं देना चाहिए, बल्कि पहले या बाद में देना चाहिए। दूध में मच्छर मक्खियां का प्रवेश रोकना चाहिए। ठंडा करने से दूध में पाए जाने वाले जीवाणुओं की वृद्धि रुक जाती है। दूध को गर्मियों में ठंडा करने के लिए गांवों में सबसे सरल तरीका यह है कि घर में सबसे ठंडे स्थान पर ज़मीन में एक गड्ढा खोदकर और उसमें बालू बिछा दें तथा उसे पानी से तर कर दें और उसके ऊपर दूध का बर्तन जिसका मुंह महीन साफ और कपड़े से बंधा हो उसमें रख दें। समय समय पर गड्ढे में पानी डालते रहें। ऐसा करके आप उसको घड़े के अंदर दूध डाल करके ठंडा रख सकते हैं और ख़राब होने से बचा सकते हैं। नोट: BMC bulk cooling, आज के आधुनिक युग में बल्क कूलिंग मशीन जो BMC है वो भी दूध को जो 22 से 28 डिग्री टेम्परेचर पे गर्म दुहाता है उसको ठंडा करने के लिए BMC का इस्तेमाल बहुत अच्छे तरीके से होता है। ये BMC जो है 22 से 28 डिग्री टेम्परेचर वाले दूध को 0 से 5 डिग्री या 3 डिग्री पे माइनस में करके और दूध को 5 से 7 दिन तक सुरक्षित रखने का क्षमता रखता है। डेयरी फार्मिंग में अगर शुरुआती चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ऑर्गेनिक दूध उत्पादन के तरफ इंडिया को आगे बढ़ना चाहिए, जैसे नीम के पत्ते खिलाना टाइम से, और इससे गायों का खून साफ होता है। Thank you.